यूपीपीएससी के माध्यम से lt grade शिक्षक भर्ती का विज्ञापन कब तक जारी किया जाएगा? क्योंकि lt grade शिक्षक भर्ती फिर से फंसा पेच। आपको बता दें, lt grade शिक्षक भर्ती के इंतजार में बैठे अभ्यर्थियों को झटका लग सकता है। खबर अंदर की है, सबसे बड़ी खबर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। UPPSC Calendar 2025 से पॉपुलर भर्ती गायब हो सकती है। क्यों गायब होगी, इसके संबंध में पूरी जानकारी दूंगा। UPPCS RO ARO परीक्षा को लेकर बड़ी अपडेट है, नई खबर है। tgt pgt के 9000 से अधिक पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी किया गया है। नवंबर में इसकी लास्ट डेट है। अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। अन्य पांच बड़ी खबरें इस वीडियो में दी जाएंगी। तो अब तक की सबसे ऑथेंटिक जानकारी के लिए वीडियो को लाइक शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, क्योंकि लगातार मैं आपको सबसे सही और सबसे सटीक जानकारी देने का प्रयास करता हूं। सबसे पहले मैं बात करूंगा नई भर्ती को लेकर। आपको बता दें, 21 अक्टूबर 2024 से आवेदन की प्रक्रिया स्टार्ट हुई है और 15 नवंबर 2024 तक चलेगी। फीस पाँच सौ रुपये निर्धारित किया गया है। भर्ती है टीजीटी की। आपको बता दें, टीजीटी की भर्ती है और पीजीटी की भर्ती है। यहाँ पर आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं टीजीटी के 8004 पदों पर और पीजीटी के 1385 पदों पर कुल पदों की संख्या 9000 से ज़्यादा हो गई है, यानी कि 9389। अगर आप अनारक्षित हैं तो पाँच सौ रुपये फीस देना पड़ेगा। एस सी एस टी दिव्यांग के लिए साढ़े तीन सौ रुपये फीस देना पड़ेगा। कहाँ पर विज्ञापन निकला है? विज्ञापन आया है असम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में भर्ती को लेकर। देखिए, असम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में भर्ती को लेकर आवेदन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आप जाइए असम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर, वहां पर आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, उसे ध्यान से पढ़िए, उसके बाद आवेदन करिए। अगली खबर है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। lt grade शिक्षक भर्ती का विज्ञापन लंबे समय से आ रहा है, परंतु उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की वेबसाइट पर नहीं आया, केवल समाचार पत्र में आता रहा। लाखों अभ्यर्थी राजकीय विद्यालय में शिक्षक भर्ती पर टकटकी लगाए हुए बैठे हैं, शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे हैं और माध्यमिक शिक्षा विभाग ने lt grade शिक्षक एवं प्रवक्ता के रिक्त पदों का अधियाचन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को दोबारा भेजा ही नहीं। आपको मालूम होगा कि समकक्ष अर्हता स्पष्ट न होने से उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने भर्ती का अधियाचन वापस कर दिया था और कहा था संशोधन करके दोबारा lt grade शिक्षक भर्ती का विज्ञापन के लिए अधियाचन भेजा जाए, लेकिन अधियाचन अभी तक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में पहुंचा नहीं। जब इसके संबंध में मैं जानकारी कलेक्ट करने का प्रयास किया, पता करने का प्रयास किया, तो पता चला कि इसका अधियाचन अभी जो है नवंबर या दिसंबर माह में पहुंचेगा।
पहुंचेगा, कंफर्म नहीं, दिसंबर माह तक पहुंचेगा। तो अगर दिसंबर माह तक पहुंचेगा तो जो कैलेंडर आने वाला है उसमें हो सकता है इसका जिक्र ना हो, हो सकता है इसका जिक्र ना हो, हो सकता है, हो भी सकता है, क्योंकि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग दो दिन तीन दिन में ही कार्य कर देता है। अगर समयबद्ध तरीके से कैलेंडर बनने से पहले अधियाचन उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को नई lt grade शिक्षक भर्ती का पहुंच गया तो जो यूपीपीएससी का नया कैलेंडर होगा 2025 का, उसमें lt grade शिक्षक भर्ती के संबंध में जिक्र होगा, परीक्षा के संबंध में जिक्र होगा। अगर समय से अधियाचन नहीं पहुंचा तो जो संशोधित कैलेंडर 2025 का आएगा, क्योंकि एक कैलेंडर फ्रेश आता है उसके बाद संशोधित कैलेंडर आता है, उसमें जो है lt grade शिक्षक भर्ती का जिक्र होगा। यानी कि अगर फर्स्ट कैलेंडर में नहीं होता तो सेकंड जो संशोधित कैलेंडर होगा उसमें lt grade शिक्षक भर्ती का जिक्र होगा। अब सवाल उठ रहे हैं कि भैया परीक्षा होगा कब, कितना समय लगेगा, इसकी भी जानकारी कलेक्ट किया हूँ, ऐसा नहीं है कि नहीं किया हूँ। जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई है कि कम से कम 20 से 25 दिन का अवसर मिलेगा आवेदन के लिए। उसके बाद जो है 4 से 5 महीने लगेंगे परीक्षा में। तो यानी कि अगर इसकी परीक्षा की बात की जाए तो जो मुझे जानकारी करंट की प्राप्त हुई है, मई से पहले नहीं होगी परीक्षा। उम्मीद यही है कि मई से पहले हो सकता है कि परीक्षा ना हो। तो अब अब कोई कह दे कि भैया नहीं 30 अप्रैल को डेट आ जाए, 25, तो क्या मई बताए थे 25 अप्रैल को डेट आ गया। देखिए भैया एक संभावित जानकारी है जो मुझे बताया गया है। तो मई से पहले इसकी परीक्षा होने के चांसेज नहीं दिख रहे हैं। बाकी कोई अपडेट आगे मिलेगा तो मैं आपको अवश्य दूंगा। और इस भर्ती के लिए अभ्यर्थियों को प्रयास करना पड़ेगा, अन्यथा भर्ती लंबे समय के लिए लटक जाएगी और विज्ञापन आपको देखने को नहीं मिलेगा। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और दे दूं, बोर्ड की परीक्षा को लेकर, सीबीएसई बोर्ड की परीक्षा को लेकर, कौन सी परीक्षा, प्रायोगिक परीक्षा जो कि 15 से स्टार्ट होगी सैद्धांतिक विषयों की। तो आप लोग जो है अपने जो है कॉलेज या अपने स्कूल पर पता कर लीजिए, इंटर कॉलेज पर पता कर लीजिए। एक बड़ी अपडेट मैं आपको और देना चाहता हूँ, सरकारी कर्मचारियों को लेकर है। दीपावली पर 15 लाख राज्य कर्मचारियों को बोनस देने का फैसला किया गया है। मुख्यमंत्री की मंजूरी के बाद विभाग ने जारी किया शासनादेश। 25% राशि का होगा नगद भुगतान, यह अब तक की सबसे बड़ी खबर है। तो अगर आप सरकारी कर्मचारी हैं तो आपको एक अच्छी खबर प्राप्त हो रही है।
अब मैं बात करूंगा UPPCS RO ARO को लेकर। लगातार इस चैनल के माध्यम से सबसे सही सबसे सटीक जानकारी दी जा रही है, सभी को पता है। और जितनी भी बातें मेरे द्वारा बताई गई हैं सब अटल सत्य निकल रही हैं। UPPCS prelims की परीक्षा जो सात आठ तारीख को प्रस्तावित है, नहीं हो पाएगी उस तारीख पे। अगर इस तरह से विरोध हो रहा है, होता रहा, कंफर्म है नहीं हो पाएगी। जहां तक रही कि हाई कोर्ट की परीक्षा आठ तारीख को होने वाली है, मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि समकक्ष परीक्षाओं पर समकक्ष परीक्षा का प्रभाव पड़ता है, ना कि हाई स्कूल और इंटर लेवल की परीक्षाओं पर पड़ता है। चलिए, अब आठ तारीख को अगर परीक्षा ना हो यूपीपीसीएस प्रीलिम्स का, तो ये मत समझिएगा कि हाई हाई कोर्ट की जो परीक्षा थी आर ओ आर ओ उसके माफ़ी चाहता हूँ, हाई कोर्ट के द्वारा जो विज्ञापन जारी किया गया था उसकी जो परीक्षा थी उसकी वजह से आठ तारीख को पीसीएस प्रीलिम्स की परीक्षा को स्थगित किया गया, नहीं, उसकी वजह से नहीं। मैं फिर बता देना चाहता हूँ, जब समकक्ष परीक्षाएं होती हैं, जैसे ग्रेजुएशन लेवल की परीक्षा है पीसीएस, ग्रेजुएट लेवल की परीक्षा पीसीएस है, अगर उस लेवल की परीक्षा होती है ro aro की परीक्षा टकरा जाती या फिर कोई अन्य परीक्षा उस लेवल की टकराती, तो हो सकता था कि आठ तारीख को परीक्षा उसी के कारण ना हो। लेकिन ऐसी परीक्षाओं के कारण उस परीक्षा को पोस्टपोन नहीं किया जाता है जो समकक्ष ना हो। हाई स्कूल लेवल की परीक्षा और ग्रेजुएट लेवल की परीक्षा से क्या लेना देना। तो सात और आठ तारीख की परीक्षा अगर पोस्टपोन हो जाता है, आठ तारीख को परीक्षा पोस्टपोन हो जाता है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट के द्वारा जो परीक्षा आयोजित की जाएगी उसकी वजह से पीसीएस की प्रीलिम्स की परीक्षा स्थगित की गई है। जब कोई खबर किसी को नहीं मिलेगा, जैसा कि मैं समय समय पर आपको सही सटीक जानकारी दे रहा हूँ, कोई खबर अगर किसी को नहीं मिलेगा तो उसी खबर की वजह से लोग आपको गुमराह करेंगे। देखिए देखिए हाई कोर्ट की परीक्षा थी, हाई कोर्ट की परीक्षा जिसकी वजह से प्रीलिम्स को कैंसिल कर दिया गया। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है दोस्तों, ऐसी कोई बात नहीं, उसकी वजह से नहीं। आपका जो विरोध हो रहा है, आप जो विरोध कर रहे हैं दो दिन परीक्षा को लेकर, और आपकी मांग है वन डे एग्जाम हो, एक दिन एग्जाम हो, उसको लेकर इस परीक्षा को स्थगित किया जाएगा, डेट को एक्सचेंज किया जाएगा, बदलाव किया जाएगा और सेंटर की व्यवस्था एक ही दिन करने का प्लान है। अगर आप लोग लगे रहे, नहीं लगेंगे फिर शांत बैठ जाएंगे तो गारंटेड है यह परीक्षा फिर दो ही दिन होगी, तब उसको कोई पोस्टपोन नहीं करवा पाएगा। और ro aro को लेकर जितने भी अभ्यर्थी हैं, अगर ro aro की परीक्षा एक ही दिन में करवाने का विचार है आपका, एक पाली एक दिन, जो भी आपकी इच्छा हो, उसके लिए आपको अथक प्रयास करना पड़ेगा। जब तक आप प्रयास नहीं करेंगे तब तक यह परीक्षा एक दिन एक पाली में नहीं हो पाएगी। तो सभी लोग प्रयास करिए। जिस तरह से यूपीपीसीएस का बैनर आगे रहता है और झंडा दिखाई देता है, उसी प्रकार से आपको झंडा आगे करना पड़ेगा। अगर आप झंडा आगे करने के लिए तैयार हैं, अगर बैनर आगे करने के लिए तैयार हैं और बुलंद आवाज़ करने के लिए तैयार हैं, तो आप इसी प्रकार से वर्क करिए, अन्यथा आपकी परीक्षा को कोई पोस्टपोन नहीं करवा पाएगा, क्योंकि आपकी परीक्षा को लेकर आयोग में कोई मंथन नहीं है। दूसरी बात, ro aro की परीक्षा अगर पोस्टपोन भी होता है तो जो गैपिंग कम है यूपीपीएसएस और ro aro में, उसकी वजह से पोस्टपोन कर दिया जाएगा, लेकिन आपकी मांग की वजह से पोस्टपोन किया जाए इसकी कोई गारंटी नहीं है। मांग तभी सफल होगा जिस तरह से यूपीपीसीएस के लिए दहाड़ा जा रहा था और सबसे ज़्यादा जिक्र यूपीपीसीएस का हो रहा था, उसी प्रकार से ro aro का सबसे ज़्यादा जिक्र हो तो हो सकता है कि आपकी परीक्षा आपकी मांग के अनुसार करा दी जाए, इस परीक्षा को भी आगे बढ़ा दिया जाए। तो यह आपके ऊपर निर्भर करता है। बाकी मैं आपको कुछ ज़्यादा बताने के लिए इच्छुक नहीं हूँ, क्योंकि आप कुछ बातें ही मानते हैं, कुछ बातें नहीं मानते हैं। अगर कोई खबर पहले दे दिया जाए तो आप कहोगे जब नोटिस आ जाए या कोई आधिकारिक सूचना आ जाए तब बताया करो, और कोई खबर अगर आपको बाद में नोटिस आने के बाद बताया जाए तो आप क्या कहते हो कि भैया आप नोटिस आने के बाद क्यों बताते हो, जब मुझे नोटिस आने के बाद पता चल जाता है। तो आप बताओ किस प्रकार की खबर आप चाहते हो, कमेंट बॉक्स में अभी बता दो। नोटिस आने के पहले में विरोध, नोटिस आने के बाद में विरोध, समय से पहले कुछ बताने में विरोध, क्योंकि समय से पहले मैं बताता हूँ तो आपको कोई जानकारी नहीं रहती है, तो हर एक बात आपको झूठ लगता है, सही तो लगता नहीं है, क्योंकि आपको नॉलेज नहीं। अगर आपको नॉलेज होता तो चैनल पर, सभी चैनल पर जाके आप वीडियो नहीं देखते। अगर आपको कोई सही जानकारी दे रहा है तो उसकी बातों को आपको ध्यान से सुनना चाहिए, समझने का प्रयास करना चाहिए। जब आप सुनेंगे, समझने का प्रयास करेंगे, तभी आपको सभी समय पर सही सटीक जानकारी मिल पाएगी। बाकी मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप सही सटीक जानकारी चाहते हो, आप चाहते हो कि ऑथेंटिक जानकारी आपको मिलता रहे, तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद।